हेलो फ्रेंड्स, और कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको नेक्स्ट आने वाली हमारी सभी वीडियो मिल सके और आप हमसे हमेशा के लिए कनेक्ट रह सके। आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि क्लियर किट को लेने का सही तरीका क्या होता है और ये किट यूज़ करने से पहले आपको कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है ताकि आप ऐसी गलतियां ना करें, क्योंकि कई पेशेंट अगर फर्स्ट टाइम इसका यूज़ कर रहे हैं तो उनको नॉलेज नहीं होता है कि हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए और गलत तरीके से इसका यूज़ नहीं करना चाहिए। ओके, तो सबसे पहले जब भी आपको पीरियड मिस हुआ है तो सबसे पहले प्रेगनेंसी टेस्ट करके देखिए, ये कंफर्म हो जाए कि हाँ आप प्रेग्नेंट हैं तभी आप इसका यूज़ करें। आ, कई पेशेंट ऐसा करते हैं कि पीरियड मिस हो गया, प्रेगनेंसी टेस्ट चेक किया, प्रेगनेंसी टेस्ट आपका नेगेटिव आ रहा है, यानी कि प्रेगनेंसी टेस्ट में एक लाइन आ रही है, तो भी पेशेंट क्या करते हैं कि किट लेकर के खा लेते हैं। तो उस चीज़ का सॉल्यूशन किट नहीं होता है। फिर भी किट लेने के बाद भी उन लोगों का पीरियड्स नहीं आता है। ठीक है, तो आप लोगों को ऐसी गलती नहीं करना है। ये किट तभी काम करती है जब प्रेगनेंसी हो। अगर आपकी प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव है, यानी कि आपको प्रेगनेंसी है, ये कंफर्म हो गया, तभी ये किट काम करती है। कई बार प्रेगनेंसी होने के बाद भी एक सभी किट्स काम नहीं करती। ओके, अब देखिए मार्केट में कई तरह की किट्स अवेलेबल होती है, यानी कि एबॉर्शन पिल्स कई प्रकार की होती है, सबका ब्रांड नेम अलग-अलग होता है। कुछ पॉपुलर ब्रांड है जैसे मिफेजेस्ट किट है, अनवांटेड kit, Khushi kit, insta kit, clear kit और भी कई तरह की किट आती है जिनमें ड्रग्स सब सेम ही होता है, कंपाउंड सब सेम होता है। ओके, सभी किट में पांच टैबलेट होती है जो कि इस टाइप की आपको दिखाई देती है। इसमें बड़ी वाली टैबलेट होती है जो मिफेप्रिस्टोन की होती है और चार टैबलेट होती है वो मिसोप्रोस्टल की होती है। अब ये काम कैसे करती है, देखिए सबसे काम कैसे करती है ये मैं बाद में बताऊंगी आपको। पहले आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है। अगर आपका पीरियड मिस हुआ है तो सबसे पहले आपको प्रेगनेंसी टेस्ट करके कंफर्म करना है कि प्रेगनेंसी है या नहीं है। ओके, आ, अगर आपकी प्रेगनेंसी कंफर्म हो जाती है कि पॉजिटिव आ रहा है और प्रेगनेंसी है, और अगर आप नहीं रखना चाहते हैं तो आपको अपने नियरेस्ट डॉक्टर से जाकर के कंसल्ट करना चाहिए कि हमें ये बेबी जो भी प्रॉब्लम है आप डॉक्टर को बताइए, फिर डॉक्टर जो सजेस्ट करेंगे वो आप कर सकते हैं। बट अपनी मर्जी से आपको कोई भी दवाई लेकर के नहीं खाना है क्योंकि सभी दवाइयों के साइड इफेक्ट रहते हैं। ओके, अब हम जानते हैं कि इसका यूज़ कैसे करते हैं और ये टेबलेट हमारी बॉडी पे काम कैसे करती है। देखिए बड़ी वाली टेबलेट जब आप लेते हैं मिफेप्रिस्टोन की, इसको पहले दिन खाना होता है खाली पेट। ओके, अब जब भी आप इसको खाते हैं तो ये हमारी बेबी की ग्रोथ को रोक देती है, यानी कि जो एच सी जी हार्मोन्स का सिक्रेशन होता है जो बेबी को ज़िंदा रखने के लिए बहुत ज़रूरी होता है, उस हार्मोन्स को ये स्टॉप कर देती है, ओके। अब चार टेबलेट और होती है। चार टेबलेट क्या करती है, जो मिफी मिसोप्रोस्टल की चार टेबलेट होती है छोटी वाली, वो क्या करती है कि हमारी बच्चेदानी में दर्द उत्पन्न करती है, यानी कि कॉन्ट्रैक्शन लाती है और जो भी प्रोडक्ट है उसको वो बाहर निकालती है, यानी कि हमारी यूट्रस के अंदर, बच्चादानी के अंदर जो भी क्लोट्स है, बच्चा है, उसको ये बाहर निकालेगी, यानी कि आपके पीरियड शुरू हो जाएंगे, सीधी सीधी बात, ओके। अब इसको लेने का सही तरीका क्या होता है, देखिए इसमें पांच टेबलेट होती है। इन टेबलेट्स को कई तरह से ली जा सकती है, कम से कम दस तरह से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। आ, मेरे सभी वीडियो में अलग अलग तरह से मैंने बताया है, बट ये डिपेंड करता है पेशेंट की क्या कंडीशन है, प्रेगनेंसी का समय कितना है, पेशेंट का वज़न कितना है, ये सब चीज़ें हमें देखनी पड़ती हैं। इसलिए मेरा सभी लोगों से यही निवेदन है कि मेरे वीडियो देख करके अगर आप किट ले रहे हैं तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें, पहले आप डॉक्टर से कंसल्ट करें, डॉक्टर जो मेथड बताए वो आपको फॉलो करना है, ओके। अपनी मर्जी से किसी का भी वीडियो देख करके किट का यूज़ नहीं करना है, ओके, आ, क्योंकि इनके कई घातक परिणाम होते हैं जो कि आपको बाद में दिख सकते हैं और फिर आप डॉक्टर के पास जाएंगे तो कोई डॉक्टर केस लेने के लिए एग्री भी नहीं होता है। तो पहले आप किसी भी डॉक्टर के सुपरविज़न में ही ले तो ज़्यादा बेटर है, ओके। आ, इसको लेने का सही तरीका क्या होता है, बड़ी वाली टैबलेट होती है मिफेप्रिस्टोन की, उसको पहले दिन लिया जाता है खाली पेट, ओके। अब आपको एक दिन का गैप देना है। दूसरे दिन यानी कि एक तारीख को आपने बड़ी वाली टैबलेट ली, दो तारीख को आपको एक भी टैबलेट नहीं लेना है, ओके। तीन तारीख को यानी कि आपने फर्स्ट वाली टैबलेट दस बजे ली मॉर्निंग में, दूसरे दिन गैप दिया दो तारीख को, तीन तारीख को आपको पहले तो दो टैबलेट आपको ओरली खा लेना है, पानी के साथ में गटक जाना है, या आप दांत के बीच में भी उसको रख के चूस सकते हैं। उसके बाद में आपको दो टेबलेट वेजाइना में इंसर्ट करना है और एक घंटे के लिए आपको रेस्ट करना है, काम वाम नहीं करना है, ओके। और मान लीजिए अगर आप इंसर्ट नहीं कर पाते हैं तो आप चारों टेबलेट मुंह में रख लीजिए, उनको चूस लीजिए, वो ऑटोमेटिक डिजोल्व हो जाती है और आधे घंटे के बाद में आप पानी पी सकते हैं, पर आधे घंटे से पहले आपको पानी नहीं पीना है और थोड़ा रेस्ट करना है। अब आपने चारों टेबलेट खा ली, अब रेस्ट करना है। अब आपके पीरियड शुरू कब होंगे? जब आप चारों टेबलेट ले लेते हैं तो आ, उसके बाद में आपको नॉर्मली लक्षण क्या देखने को मिलते हैं कि पेट दर्द होता है, पेट के निचले हिस्से में जहां हमारी बच्चादानी होती है या जिसको नॉर्मली लैंग्वेज में पेड़ो बोलते हैं, वहां पे आपको आ, बहुत तेज पेट दर्द हो सकता है और हल्का फुल्का भी हो सकता है। आ, अगर आपको आसानी पेट दर्द होता है तो आपने जिनसे भी डॉक्टर से कंसल्ट किया है पेट दर्द के लिए टैबलेट दी होगी उनने, वो आप टैबलेट ले सकते हैं, ओके। और अगर नहीं दी है तो ड्रोटावेरिन एम एफ और मेफ्टाल स्पास बस्कोपेन टैबलेट आती है, जो कि आप एक टैबलेट ले लेंगे तो आपको आराम मिल जाएगा। बाकी इन टैबलेट्स का पीरियड पे कोई असर नहीं पड़ता है, जैसा आना है वैसा आएगा, ओके। अब पीरियड की क्या कंडीशन रहती है, पहले तो नॉर्मली ब्लीडिंग होती है, फिर धीरे धीरे ब्लड फ्लो बढ़ता जाता है, ओके। आ, ये ब्लीडिंग आपकी सात आठ दिन भी हो सकती है, पाँच दिन भी हो सकती है, दस दिन भी हो सकती है, बारह दिन भी हो सकती है। ये डिपेंड करता है कि आपकी प्रेगनेंसी का टाइम क्या है और मेथड पे डिपेंड करता है कि आपकी ब्लीडिंग कितनी हो रही है। अगर ब्लीडिंग ज़्यादा हो रही है यानी कि पीरियड अच्छे से आ रहे हैं तो चार पाँच दिन में भी फ्री हो जाएंगे, और अगर आपके पीरियड रुक रुक के आ रहे हैं तो आपको आठ दस दिन पंद्रह दिन भी लग सकते हैं, ओके। हमारा ब्लीडिंग का कि हमारे पीरियड्स कितने दिन आएंगे। अब इन दवाइयों को लेने के बाद में साइड इफेक्ट के बारे में हम बात करते हैं। साइड इफेक्ट में आपको पेट दर्द होता है, वॉमिटिंग हो सकती है, उसके बाद में जी मचलना, आ, सिर दर्द, चक्कर और बुखार, नॉर्मली यही लक्षण दिखे जाते हैं, बट ये लक्षण सभी पेशेंट को नहीं दिखाई देते हैं। दूसरी बात कि अगर आपने कोई भी टैबलेट ली, जैसे मिफेप्रिस्टोन की बड़ी वाली गोली ली आपने, आ, एक घंटे से पहले अगर आपको वॉमिटिंग हो गई तो फिर आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना है। कई बार ये दवाई डिजोल्व नहीं होती है और वो निकल जाती है उल्टी के साथ में, तो फिर वो काम नहीं करती, ओके। जैसे आप चार टेबलेट लेते हैं, यानी कि आप चूसते हैं, डिजोल्व करते हैं मुंह में, और अगर उसके बाद एक घंटे से पहले आपको वॉमिटिंग हो जाती है तब भी आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना है। और अगर आपने दो टेबलेट ली, दो इंसर्ट की और फिर भी वॉमिटिंग हो गई, तब भी आपको अपने डॉक्टर से एक बार ही कंसल्ट जरूर करना है कि हमें वॉमिटिंग हो गई एक घंटे से पहले और हमारे टेबलेट का क्या कंडीशन है। तो डॉक्टर आपसे पूछेंगे आपका पीरियड शुरू हुआ नहीं हुआ, क्या कंडीशन है, उसके अकॉर्डिंग वो डिसाइड करेंगे कि आपको वो टेबलेट देना है या नहीं देना है, ओके। अब हम देखते हैं कि आपको हॉस्पिटल जाने की कब ज़रूरत रहती है। देखिए टैबलेट्स, चार टैबलेट, जब पहली वाली टैबलेट लेंगे आप तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, बट आप ये चार टैबलेट लेंगे और आपको बहुत तेज पेट दर्द हो रहा है और पेट दर्द के लिए आप मेफ्टाल स्पास या ब्रूफेन टैबलेट या फिर ड्रोटिन टैबलेट में से कोई सी भी आप एक टैबलेट ले लेते हैं दर्द कम करने के लिए। अगर वह टैबलेट खाने के बाद भी आपको बिल्कुल भी आराम नहीं मिलता है, तीन घंटे के बाद आप एक टैबलेट फिर से ले सकते हैं दर्द की। अगर फिर भी उसको लेने के बाद भी अगर आपको बिल्कुल आराम नहीं मिलता है तो आपको हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत है। अगर आपको ब्लीडिंग बहुत तेज़ हो रही है, यानी कि ब्लड बह रहा है, आपको चक्कर आ रहे हैं, तो ऐसी कंडीशन में भी आपको हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत है। दूसरी बात, अगर आपको ऐसा होता है कि आपने पूरी किट फिनिश भी कर दी और फिर भी ब्लीडिंग नहीं हुई है, तब ऐसे कंडीशन में आपको क्या करना है, तो ये टैबलेट ख़त्म होने के बाद, जैसे कि आपने एक तारीख को ली, दो को गैप दिया, तीन को ली, अब आपने तीन को आपकी किट ख़त्म हो गई। अब अगर इस किट का कोई भी असर नहीं हुआ आप पे, ना पेट दर्द हुआ, ना पीरियड शुरू हुए, ना उल्टी, घबराहट, फीवर कुछ भी नहीं हुआ, ठीक है। तो ऐसे कंडीशन में आपको पाँच दिन और इंतज़ार करना है कि इस इस टेबलेट को ख़त्म होने के बाद में, यानी कि आठ तारीख तक आपको इंतज़ार करना है। अगर आठ तारीख तक आपको कुछ भी नहीं होता है तो फिर आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। और अगर आप डॉक्टर के पास नहीं जा पा रहे या किट आपने अपनी मर्ज़ी से लेकर के खाई थी तो आप एक बार ही मुझसे भी कंसल्ट कर सकते हैं, जो भी प्रॉब्लम है वो आप मुझसे भी शेयर कर सकते हैं, और या फिर अपने नियरेस्ट डॉक्टर को आप दिखाइए। दूसरी बात, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या होते हैं कि साइड इफ़ेक्ट आपको उतने ही दिन देखे जाते हैं, आठ दस दिन तक इसके साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं। साइड इफ़ेक्ट में पेट दर्द सबसे ज़्यादा होता है और हेवी ब्लीडिंग हो सकती है। अगर ऐसा हो रहा है आपके साथ में और दवाइयाँ खाने के बाद भी आराम नहीं मिल रहा है तो आपको कंसल्टेशन की बिल्कुल ज़रूरत है। ये वीडियो देखते टाइम अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट्स करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।